गर्भावस्था के दौरान हर महिला की कंडीशन एक जैसी नहीं होती, तो ऐसे में जरूरी नहीं कि हर महिला को एक जितने ही अल्ट्रासाउंड स्कैन करवाने की सलाह डॉक्टर दें। वैसे आम तौर पर गर्भावस्था में तीन अल्ट्रासाउंड होते हैं. पहला अल्ट्रासाउंड प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में होता है, जो की आम तौर पर प्रेगनेंसी के 6 से 9 हफते के बीच होता है. दूसरा अल्ट्रासाउंड प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही, जो की आम तौर पर गर्भावस्था के 18 से 22 हफते के बीच होता है, और तीसरा अल्ट्रासाउंड तीसरी तिमाही में किया जाता है, जो की गर्भावस्था के आखिरी महीने की शुरुआत में किया जाता है. लेकिन आपने इस बात की टेंशन नहीं लेनी कि आपने अल्ट्रासाउंड कब और कितने करवाने है ऐसे में आपकी डॉक्टर ही आपको सजेस्ट करती है कि आपने अल्ट्रासाउंड कब और कितने समय बाद करवाना है आप चाहें तो इस बारे में अपनी डॉक्टर से पूछ भी सकती है। लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान यदि कोई कॉम्प्लिकेशन है, यदि कोई समस्या है, तो ऐसी कंडिशन में डॉक्टर तीन से ज्यादा अल्ट्रासाउंड करवाने की सलाह भी दे सकती है। अब बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान कौनसा अल्ट्रासाउंड सबसे ज्यादा जरूरी होता है। झाल झाल